तो cell organelles क्या होते हैं इसके बारे में हम लोग बात कर लिए थे पिछले वीडियोज़ में, और उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आप वीडियो लिंक पे पहुँच सकते हैं। तो आज के इस वीडियो लेसन में हम बात करेंगे मेन मेन cell organelles क्या है, ओके, और उसके क्या फंक्शंस है, ये हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। ओके, तो आइए हम सबसे पहले भी बात करेंगे प्लास्टिड्स के बारे में। ये क्या होता है? These are large cell organelles characteristic of plant cells. देखिए ये जो प्लास्टिड है ना, ये हमारा प्लांट सेल में पाया जाता है। ओके, और इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? ये लार्ज cell organelles है, छोटे नहीं होते, इसका साइज बड़ा हुआ करता है। These may contain pigments that provide colour to the cell. इसमें ना पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं और जो पिगमेंट होते हैं उसके वजह से कलर आ जाता है किसमें? सेल में। ओके, ये हमने देख लिया। आगे देखिए दूसरा हमारे पास यहाँ पे सेंटेंस लिखा है, the green coloured plastids are called chloroplast. ये देखिए जो ग्रीन कलर के प्लास्टिड होते हैं उसको क्या कहा गया है? क्लोरोप्लास्ट कहा गया है। और इसका क्या फंक्शन है? तो देखिए they manufacture food for green plants by the process of photosynthesis. Means ये हो गया, ये जो क्लोरोप्लास्ट है, ओके, ये क्या काम कर रहा है? तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा ग्रीन प्लांट्स के लिए फूड प्रिपेयर कर रहा है। ओके, तो हमने यहाँ पे ये देख लिया कि ये जो क्लोरोप्लास्ट होता है ये ग्रीन कलर का हुआ करता है और ये क्या करता है? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से फूड प्रिपेयर करता है। इसके अलावे भी और भी प्लास्टिड हुआ करते हैं। ओके, और वो क्या क्या हैं? तो उस वो है हमारा क्रोमोप्लास्ट। और ये देखिए ये जो प्लास्टिड हैं ये प्लांट के दूसरे पार्ट्स में पाए जाते हैं, जैसे हो गया fruits, okay, vegetables, flowers etcetera. The plastids associated with the different coloured part, coloured parts of the plants. अब ये जो हमारा क्रोमोप्लास्ट है ये क्या काम कर रहा है? तो chromoplast they are responsible for imparting colour. ये ना क्या करता है? कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, other than green. Green colour को छोड़ करके जो आप दूसरे कलर देखते हैं प्लांट्स में वो किसके वजह से होता है? तो क्रोमोप्लास्ट के वजह से होता है। To the different parts of the plant. Plant के अलग अलग पार्ट में जो अलग अलग कलर आप देखते हैं वो किसके वजह से हो रहा है? क्रोमोप्लास्ट के वजह से हो रहा है। यहाँ पे सीधा लिखता है इम्पार्टिंग कलर, देखिए है ना, कलर कलर देने के लिए ग्रीन कलर के अलावे जो दूसरे कलर है वो क्रोमोप्लास्ट की वजह से है। क्लियर। नेक्स्ट अपना एक और आएगा प्लास्टिड का टाइप और वो है हमारा ल्यूकोप्लास्ट। इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लें। कहता है plants also contain some colourless plastids called leucoplast. Okay, plants में ये कलरलेस प्लास्टिड है, इसमें कोई कलर नहीं होता है और इसको हम लोग कह रहे हैं ल्यूकोप्लास्ट।
और इसका फंक्शन क्या है, तो इसका फंक्शन है these provide a space to store starch, protein, oils etcetera. Okay, it means leucoplast जो है ना, एक तरह का स्टोरेज स्पेस की तरह काम कर रहा है। ओके, स्टोरेज पार्ट आप कह सकते हैं प्लांट्स का। तो हम लोग ब्रीफली देख लें तीनों को। यहाँ पे फर्स्ट हमारे पास है क्लोरोप्लास्ट, जो ग्रीन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है प्लांट्स में, और ये क्या करता है, ये फूड प्रिपेयर करता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। दूसरा जो हमारा हो गया क्रोमोप्लास्ट, ये क्या करता है, other than green, green colour के अलावे जो दूसरा कलर आप देखते हो प्लांट्स में, वो इसके वजह से हो रहा है, क्रोमोप्लास्ट की वजह से हो रहा है। और एक जो अपना तीसरा है वो है ल्यूकोप्लास्ट। ये क्या होता है, ये कलरलेस होता है, कलरलेस प्लास्टिड होता है, और ये किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो responsible for the storage, storage space कह सकते हैं। स्टार्च हो गया, प्रोटीन हो गया, ऑयल्स हो गया। तो तीनों तरह के प्लास्टिक्स के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे अच्छे से डिस्कशन कर लिया है। अब नेक्स्ट हमारे पास है माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये भी एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट, अ, ऑर्गेनल्स है, ये भी हम लोग जान लें। माइटोकॉन्ड्रिया का मेन क्या है ना, इसको हम लोग कहते हैं पावर हाउस। ये देखिए, ये है power house. Okay, power house of the cell. ये आपका बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि power house of the cell क्या होता है, तो आप वहाँ पे आंसर कर सकते हैं mitochondria is called the power house of the cell. अब इसको power house of the cell क्यों कहते हैं, तो देखिए यहाँ पे लिखता है they are responsible for cellular respiration and for generation of energy for different activities of life. Life में जो भी एक्टिविटीज हो रहे हैं सेल के अंदर, उसके लिए जो एनर्जी चाहिए होता है वो एनर्जी यहीं से मिल रहा होता है। ओके, एनर्जी कहाँ से मिल रहा होता है, माइटोकॉन्ड्रिया से। अब इसके थोड़ा सा हम डिस्कशन करेंगे इसका स्ट्रक्चर का। तो कहते हैं these are rod shaped and और स्फेरिकल स्ट्रक्चर। ओके, इसका जो स्ट्रक्चर होगा या तो रॉड शेप्स का होगा या तो फिर स्फेरिकल होगा। They are present in large numbers in the cell engaged in different physiological activities. Okay, तो इसकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है। They are present in large numbers, इसकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है कहाँ पे, सेल्स में। ओके, तो इसको हमने क्यों कहा पावर हाउस, तो पावर हाउस इसलिए कहा कि ये एनर्जी को जनरेट कर रहा होता है। Okay, they are responsible for cellular respiration and for generation of energy for different activities of life. Hence they are also called the power house of the cell. और इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, power house of the cell कहते हैं। नेक्स्ट तो अपना है cell organelles, इसमें है हमारा है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ओके, इसको हम लोग शॉर्ट में ईआर भी कहते हैं। तो ये दो तरह का होगा, एक होगा रफ ईआर और एक होगा स्मूथ ईआर। रफ ईआर मतलब रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और smooth ER means smooth endoplasmic reticulum. अब इसका मेन फंक्शन क्या है तो यहाँ पे हम देखेंगे, कहता है it provides channels for transport of materials in a cell. Cell के अंदर ये चैनल प्रोवाइड करता है जो कि ट्रांसपोर्ट करता है मटेरियल्स को सेल के अंदर में। E R of two types, इसको हम देख लिए। और यहाँ पे देखिए it is a network of membrane, ये नेटवर्क हुआ करता है मेम्ब्रेन का। ओके, आइए हम बात करेंगे रफ ई आर की। तो इसका मेन क्या है ना, ये सिंथेसिस करता है प्रोटीन्स को। मेन इसका क्या हुआ, सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन। ओके, अब इसको रफ क्यों कहा गया है ये हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। तो फर्स्ट लाइन ही लिखता है this type of ER has a rough appearance as it studded with ribosome. इसके साथ राइबोसोम स्टड होते हैं, इसलिए रफ देखने में होता है, रफ अपीयरेंस होता है। और इसका वर्क की भी तो हम लोग बात कर लिए, it plays a vital role in synthesis of proteins. Okay, proteins के सिंथेसिस में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। नेक्स्ट जो हमारा है स्मूथ ईआर, इसके बारे में बात कर लें। अब ये स्मूथ ईआर क्यों कहा गया है तो इसका रीजन लिखता है this type of ER does not have ribosomes attach to it. इसमें से राइबोसोम जुड़े हुए नहीं होते हैं, इसलिए ये आपका स्मूथ दिखता है। Therefore has a smooth appearance. ये स्मूथ क्यों दिख रहा है, क्योंकि इसके साथ राइबोसोम अटैच्ड नहीं होते हैं। It helps in the synthesis of fats. देखिए इसका वर्क क्या हो गया, तो ये फैट्स के सिंथेसिस में हेल्प कर रहा होता है। तो यहाँ पे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में हम लोग बात कर लिए। ओके, अब नेक्स्ट हमारे पास है गोल्जी कॉम्प्लेक्स। तो गोल्जी कॉम्प्लेक्स के बारे में क्या कहा जाता है, they are sac like structures stuck one above the other. Okay, एक के जस्ट ऊपर दूसरा ये होता है, स्टक्ट होता है। They are involve in processing and packaging of materials produced by the cell. Cells के द्वारा जो मटेरियल प्रोड्यूस्ड होता है उसको प्रोसेसिंग में और उसको पैकेजिंग में ये इन्वॉल्व होते हैं गोल्जी कॉम्प्लेक्स। ये जो वैक्यूल है ये क्या है, it appears as an empty space in the cytoplasm. Cytoplasm में ये एक वैक्यूल, वैक्यूल जो होता है एम्प्टी स्पेस हुआ करता है। ओके, तो एम्प्टी स्पेस हुआ करता है और इसका साइज डिफरेंट करता है, डिफर होता है प्लांट सेल्स में, है ना, और एनिमल सेल में। तो यहाँ पे it is generally large in plant cells. Plant cells में इसका साइज बहुत बड़ा होता है। और जब एनिमल सेल की बात करते हैं तो एनिमल सेल में ना ये रहता भी है और रहता भी है तो बहुत छोटा साइज का होता है, स्मॉल होता है, या तो फिर नहीं रहता है। ओके, ये हम लोग यहाँ पे लर्न करेंगे।
It stores excess of water and waste product. Okay, ये क्या करता है, वाटर को स्टोर करता है या फिर वेस्ट प्रोडक्ट को स्टोर करके रखता है। अगर हम एमीबा की बात करते हैं तो एमीबा में क्या होता है, in amoeba food materials are held in its food vacuoles for digestion. ये जो फूड वैक्यूल्स होता है अमीबा में, वहाँ पे फूड स्टोर होता है और वहाँ से क्या होता है, डाइजेशन होता है। तो अमीबा के केस में, अमीबा के केस में ये जो वैक्यूल होता है ये क्या काम करता है, तो फूड मटेरियल को स्टोर करने में हेल्प कर रहा होता है और फूड मटेरियल्स वहाँ पे स्टोर होते हैं, वहाँ से डाइजेशन होता है और जो अनडाइजेस्टेड पार्ट होता है फूड मटेरियल का वो फिर बॉडी से बाहर कर दिया जाता है। ओके, तो ये तो था अपना वैक्यूल। और आगे हमारे पास है राइबोसोम्स। तो यहाँ पे राइबोसोम का जो मेन फंक्शन होगा ये क्या है, they help in protein synthesis. ये प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। ओके, अब देखिए ये कहाँ पर होता है, these are tiny granules present in the cytoplasm and on rough ER. Okay, endoplasmic reticulum में ये पाया जाता है। जो रफ होता है, यहाँ पे हमने भी देखा था रफ ईआर, ये नहीं, जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसके साथ ही स्टड होते हैं, यानी चिपके हुए होते हैं, या तो फिर साइटोप्लाज्म में भी हो सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है they are tiny granules present in the cytoplasm and on the rough ER, they help in protein synthesis, और ये प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। लास्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे cilia and flagella. Okay, cilia and flagella क्या है, some cells have these small extensions on their cell membrane. तो सेल मेम्ब्रेन तो आप जान ही रहे हैं, सेल का आउटर कवर जो होता है वो क्या कहलाता है, सेल मेम्ब्रेन कहलाता है। ओके, और सेल मेम्ब्रेन पे ये जो एक्सटेंशंस होते हैं, आने कुछ कुछ वहाँ पे निकले हुए होते हैं, वो हमारा क्या कहलाता है, सेलिया एंड फ्लेजेलिया। तो ये कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये देखिए हमारा यहाँ पे दिखाया गया है यूग्लिना एंड पैरामीशियम। ओके, इसमें हमको यहाँ पे फ्लेजेलिया देखने को मिलता है, फ्लेजेलियम ये देखिए दिखाया गया इस तरह से। ओके, और यहाँ पे हमको दिखाया गया है सीलिया, ये जो आउटर स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं हेयर के जैसा है ना, ये क्या कहलाता है, सीलिया। तो सीलिया एंड फ्लेजेलिया यहाँ पे यूग्लिना और पैरामीशियम में पाया जा रहा है। अब इसके अगर फंक्शन की बात करें तो इसका फंक्शन क्या होगा, they help in locomotion and collection of food. ये लोकोमोशन कहने का मतलब मूवमेंट, किसका मूवमेंट, तो सेल का, है ना, locomotion and collection of food, food के कलेक्शन में भी ये हेल्प करते हैं। Unicellular organism like paramecium have numerous cilia while euglena has a single flagellum. Okay, तो यूग्लिना में एक सिंगल फ्लैजेलम होता है, जो अभी हमने देख लिया। ये जो स्ट्रक्चर आप यहाँ पे देख रहे हैं ये क्या है ना, फ्लैजेलम। और यहाँ पे बात करेंगे अगर सीलिया की, तो सीलिया देखिए कितने सारे सीलिया इसके आउटर यानी कि इस मेम्ब्रेन के चारों तरफ से हमको देखने को मिल रहे हैं। ओके, और इसके अलावा यहाँ पे जो यूग्लिना है इसके और भी स्ट्रक्चर को दिखाया गया है और जो पैरामीशियम है इसके और भी स्ट्रक्चर को यहाँ पे बताया गया है। तो हमने ये देख लिया कि जो सीलिया एंड फ्लैजेलिया है ये आउटर स्ट्रक्चर है। आउटर स्ट्रक्चर मतलब सेल के बाहर, ये देखिए अपना सेल है, बॉडी है, ओके, और बॉडी के बाहर का ये स्ट्रक्चर है, है ना, सेल के बाहर यहाँ देख सकते हैं मेम्ब्रेन के ऊपर में है। तो cilia and flagella outer structure हो गया। और ये क्या काम करता है, तो help in locomotion and collection of food. ये तो ये तो थे हमारे cell organelles के बारे में। तो यहाँ पे लास्ट कहता है all these cell organelles work together to perform different functions of the cell. Okay, तो ये सारे जो आपके हैं ना cell organelles आ साथ में मिलके काम करते हैं और एक फंक्शन पूरा होता है, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन पूरा होता है सेल का। तो ये अपना कंप्लीट हो गया cell organelles.